CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो हमारी class 10 हिस्ट्री के सेकेंड चैप्टर जिसका नाम है Nationalism in India, उसके 2019 के 5 मार्क्स के क्वेश्चन की सीरीज चल रही थी। टोटल 12 क्वेश्चंस हैं जो कि 2019 में 5 मार्क्स के आए हुए हैं और इस सीरीज में हम क्वेश्चन वाइज अलग-अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। एक फुल लेंथ वाली वीडियो भी मैंने अपलोड की है जहां पर ये सारे 12 क्वेश्चन एक वीडियो में आपको मिल जाएंगे। उसे देखना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से देख सकते हो। क्वेश्चन वाइज वीडियो देखना चाहते हो तो इस सीरीज को आप फॉलो कर सकते हो। पिछली वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 1 डिस्कस कर लिया था, आज हम क्वेश्चन नंबर 2 डिस्कस करेंगे। सेकंड क्वेश्चन है define the term Civil Disobedience Movement. तो बताइए ये Civil Disobedience Movement क्या है? तो इसका आंसर है a movement launch to disobey the rules of the British government. ये एक ऐसी मूवमेंट थी जिसका मकसद ये था कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसके बनाए हुए कानून को डिसओबे करेंगे। देखिए नाम ही से है डिसोबीडियंस, ओबे मतलब आज्ञा को मानना, किसी कोई बात कह रहा है तो उसकी बात को मानना। डिसोबीडियंस इसका उल्टा है, यानी जो बात कह रहे हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट उसको बात को ना मानना। तो यही था इस मूवमेंट का मकसद। Describe the participation of the rich and poor peasant communities in Civil Disobedience Movement. अब इस मूवमेंट के अंदर जो अमीर किसान थे और जो गरीब किसान थे उनका क्या पार्टिसिपेशन था इसके बारे में आपको बताना है। ये भी बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपकी बुक में सिंपल सा आंसर दिया हुआ है। How participant saw the movement के इसके अंदर मिल जाएगा। सिंपल आप देख सकते हैं, अगर चैप्टर में पढ़ा होगा तो आपको खुद ही याद आ जाएगा कि यहाँ पर बात हो रही है rich पीजेंट कम्युनिटी की, और यहाँ भी देख सकते हैं Civil Disobedience Movement की बात हो रही है यहाँ पर। तो यहाँ से इस पैराग्राफ से रिच वाला लिखना है, और फिर आता है पुअर पीजेंट्री, यानी जो गरीब किसान थे उनके बारे में। तो ठीक है, बिल्कुल देखिए आपके बुक में जो वर्ड लिखा है वो वहीं से क्वेश्चन बनाया गया है। तो यहाँ पर रिच और पुअर का मैंने यहाँ साथ में लिख दिया है, आप चाहो तो अलग लिख देना। पहली हेडिंग डाल देना पार्टिसिपेशन ऑफ रिच पीजेंट, तो इसके अंदर आप रिच वाला लिख देना, फिर आपका पार्टिसिपेशन ऑफ पुअर पीजेंट, तो उसके अंडर में पुअर पीजेंट वाला लिख देना। तो रिच की बात करें, इन कंट्री साइड जो ग्रामीण इलाके थे वहां पर जो अमीर किसान थे, जैसा कि आपके गुजरात के पटीदार हो गए और यूपी के जो जाट्स हो गए, वो इस मूवमेंट में एक्टिव थे। ठीक है, बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़कर इस मूवमेंट में हिस्सा ले रहे थे। जो रिच पीजेंट थे वो क्या थे, प्रोड्यूसर ऑफ कॉमर्शियल क्रॉप्स, यानी कॉमर्शियल क्रॉप क्या होते हैं, वो क्रॉप्स होते हैं जिनको बेचने के लिए ग्रो किया जाता है। जैसा आपका कॉटन हो गया, अब कॉटन खाएगा तो नहीं खुद, बल्कि कॉटन की खेती क्यों की जाती है, क्योंकि उसको बेचा जाएगा और इसमें प्रॉफिट भी ज़्यादा मिलता है, तभी तो ये लोग अमीर हो गए। अब इनको क्या हुआ था, they were very hard hit by the trade depression. अब जो ट्रेड डिप्रेशन आया था, यानी जो आर्थिक मंदी आई थी, सामान बिक नहीं रहा था, लोग खरीदने वाले नहीं थे, इसकी वजह से प्रॉब्लम हुई थी। और फॉलिंग प्राइस, अब लोग खरीदेंगे नहीं तो चीज़ों का दाम घट जाएगा, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था।
और उनकी इनकम डिसअपियर्ड हो गई, यानी उनकी अब कहाँ से पैसा आए, जब बिकेगा नहीं सामान तो पैसा कहाँ से आएगा। लेकिन गवर्नमेंट की क्या थी, रेवेन्यू डिमांड कर रही थी, यानी एक तरह से टैक्स मांग रही थी। तो उनके लिए तो बहुत मुश्किल हो गया, भैया सामान ही नहीं बिका तो पैसा कहाँ से आएगा। अब जब पैसा नहीं तो टैक्स कैसे देंगे। तो इसीलिए जो rich पीजेंट थे वो इस मूवमेंट में क्यों पार्टिसिपेट हुए, as a struggle against high revenue demand. वो इस मूवमेंट में इसलिए शामिल हो गए कि अपनी जो डिमांड है कि ये जो इतना ज़्यादा हाई रेवेन्यू लिया जा रहा है वो नहीं लिया जाना चाहिए, कम हो जाए या माफ़ हो जाए, इस डिमांड को उठा सके, इसीलिए इस मूवमेंट में शामिल हुए। अब अमीर किसानों ने और क्या किया, अपनी कम्युनिटी को ऑर्गेनाइज किया, लोगों को जोड़ा कि भैया इस Civil Disobedience Movement को आप सपोर्ट करो। इनके लिए यानी जो अमीर किसान थे इनके लिए fight for Swaraj was a struggle against high revenue. इनके लिए जो स्वराज के लिए लड़ाई थी, यानी अपना राज आ जाएगा तो ये जो इतना ज़्यादा टैक्स लिया जा रहा है वो ना लिया जाएगा। तो ये स्वराज की डिमांड क्यों कर रहे थे, क्योंकि ये चाहते थे कि इनसे इतना ज़्यादा रेवेन्यू ना लिया जाए, इतना ज़्यादा टैक्स ना लिया जाए। अब पुअर पीजेंट की अगर हम बात कर लें, इसको भी अलग-अलग पैराग्राफ में अलग-अलग पॉइंट वाइज भी लिख सकते हो। अब जो गरीब किसान थे वो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं थे इस lowering of the revenue demand, यानी उनकी ये डिमांड नहीं थी कि जो रेवेन्यू यानी जो टैक्स वगैरह है उसको कम कर दिया जाए, ऐसी कोई डिमांड नहीं थी। ऐसा इसलिए क्योंकि ये जो गरीब किसान थे वो स्मॉल टेनेंट थे, यानी ये किराए की ज़मीन पे खेती करते थे। अब जब किराए की ज़मीन पे कर रहे थे तो इनको तो टैक्स देना नहीं था कि भाई जो असल उस ज़मीन का मालिक होगा वो टैक्स देगा, हम क्यों देंगे। तो इनसे तो गवर्नमेंट टैक्स नहीं लेती थी। इनकी क्या प्रॉब्लम थी, अब इनसे जो लैंडलॉर्ड था यानी जो ज़मीन का मालिक था वो किराया वसूलता था, तो इनकी प्रॉब्लम किराए वाली थी, टैक्स वाली नहीं थी। अब क्या हुआ, ये जो गरीब किसान थे उनकी जो ट्रेड डिप्रेशन था, अब भैया सामान नहीं बिकेगा तो किराए की ज़मीन पे भी जो खेती कर रहे हैं उनको भी प्रॉब्लम होगी। तो इनका भी जो कैश था, पैसा था, वो भी कम हो गया, ख़त्म हो गया। तो जो किराएदार थे उनके लिए बहुत मुश्किल हो गया कि वो अपना किराया दे सकें। तो ये जो गरीब किसान थे वो इस मूवमेंट में इसलिए पार्टिसिपेट किए ताकि जो किराया नहीं दे पाए हैं, जो बचा कुचा है उसको माफ़ कर दिया जाए। तो इनका ये मकसद था। इस सीरीज़ के और भी क्वेश्चंस की वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर क्वेश्चन वाइज वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो। Okay, thank you.